जी अस्सलाम वालेकुम। Welcome to Pakistan Stocknetics. जैसा कि आप दोस्त जानते हैं कि ये हमारा यूट्यूब का चैनल है pakistan stock market के हवाले से, और इसमें हम डेली वीडियो अपलोड करते हैं और उसमें हम बात करते हैं इंडेक्स के हवाले से और स्टॉक के हवाले से भी हम वीडियो जो है इस पे अपलोड करते हैं। जिन दो जो दो नए दोस्त हैं वो प्लीज़ इसको सब्सक्राइब कर लें, और जिन लोगों ने सब्सक्राइब किया है उनका बहुत बहुत शुक्रिया। तो चलते हैं आज की वीडियो की तरफ, और सबसे पहले हम देखते हैं pakistan stock exchange की वेबसाइट पर। आज तो जो है वो मार्केट धमाले डाल रही थी जी, बड़ा अच्छा सिलसिला रहा आज का, और मार्केट ने जो है वो 514 पॉइंट जो है वो प्लस में रही, और कोई ख़ास डिप जो है वो नज़र नहीं आई ड्यूरिंग द डे। जैसा कि कल जो था वो हम बात कर रहे थे कि एक वक्त ऐसा भी था कि जिसमें मार्केट नेगेटिव हो गई और फिर बाद में दोबारा फिर पॉजिटिव हुई। आज जो है वो सॉलिड पॉजिटिविटी थी और काफ़ी बड़े बड़े शेयर्स जो हैं वो आज पॉजिटिव में बंद हुए हैं, जो कि एक अच्छा साइन है, रिकवरी का साइन है। और इसकी जो वजह है वो कल भी हमने वीडियो के अंदर डिस्कस की थी कि इसकी वजूहात में से एक वजह जो है मार्केट की पॉजिटिव और ऊपर जाने की, वो मॉनेटरी पॉलिसी में जो इंटरेस्ट रेट है उसका सात परसेंट पर कायम रहना है। क्योंकि देखिए मुल्क के अंदर इस वक्त जो बिजनेस के हालात हैं वो तो आप सब लोगों के सामने ही हैं। तो लोग, जिन लोगों के पास कुछ investment है जो करना चाहते हैं, लिक्विडिटी है जिन लोगों के पास, उनके पास एवेन्यूज़ नहीं है। तो एवेन्यूज़ जो है वो चूँकि इंटरेस्ट रेट सात परसेंट पर उन्होंने फ्रीज रखा है, तो लिहाजा अब उनके पास जो जो जगह बचती है जहाँ पर investment की जा सकती है वो स्टॉक मार्केट है। तो मज़ीद ऊपर जाने के चांसेस हैं इंशाल्लाह। तो आज बहुत अच्छी रिकवरी थी पाँच सौ चौदह पॉइंट्स की। और जैसा कि हर वीडियो के अंदर मैं आप लोगों से बात करता हूँ कि स्क्रिप्ट्स के हवाले, शेयर्स के हवाले से या जो पॉइंट्स वगैरह हैं इनके हवाले से मैं कोई इतना ज़्यादा कंसर्न नहीं होता। मेरे लिए जो अहम चीज़ होती है वो होती है मार्केट का वॉल्यूम। तो आप ये गुज़िश्ता दो तीन दिन से देख सकते हैं कि जब से मार्केट जो है वो थोड़ा थोड़ा सा पॉजिटिव होना शुरू हुई है, उसमें एक सबसे अहम चीज़ जो है वो वॉल्यूम है। तो देखिए जब मार्केट में वॉल्यूम लगेगा तो फिर मार्केट जो है वो बेहतर होगी। अगर किसी दिन थोड़ा सा नीचे भी आ जाए तो घबराने वाली ज़रूरत नहीं है, लेकिन अब यह है कि मार्केट में लेन देन होगा तो उसमें से जो है वो पैसा जनरेट होगा, मनी जनरेट होगी और मार्केट जो है उसके अंदर एक्टिविटी पैदा होगी। तो जब एक्टिविटी पैदा होगी तो फिर इंशाल्लाह मार्केट ऊपर भी जाएगी और नीचे भी जाएगी। तो मेरे लिए जो सबसे अच्छी चीज़ है वो ये वॉल्यूम है, जो कि बहुत अच्छा वॉल्यूम था। तो मार्केट जो है उसमें पॉजिटिविटी के बाद काफ़ी अच्छे शेयर्स जो हैं वो आज अपर लॉक में बंद हुए हैं। तो लेकिन यह है कि इंडेक्स पे तो हमने देख लिया, अब ज़रा टेक्निकली इसको हम देखते हैं और चलते हैं इन्वेस्टिंग डॉट कॉम पे। ये है जी इन्वेस्टिंग डॉट कॉम, इसकी कैंडल देखते हैं, इसको ज़रा बड़ा करके देखते हैं। That's good. ये देखिए जी कि कल जो था, दो दिन पहले जो हमने इस, इस कैंडल की बात की थी, तो हमने ये कहा था कि इसके चूँकि नीचे वीक बनी है तो उसमें चांसेस हैं कि मार्केट जो है वो इंशाल्लाह रिकवर करेगी। तो मार्केट जो है वो मज़ीद नीचे जाने की बजाय उसने मार्केट ने यहाँ से रिकवरी की। <clears throat> बिल्कुल ऐसे ही है कि जिस तरह आप यूँ देख लीजिए कि ये मार्केट के नीचे यहाँ पर विक बनी थी और यहाँ से ये रिकवरी की उसने मार्केट में और फिर यहाँ तक गई। तो आज जो कैंडल बनी है वो बहुत अच्छी कैंडल बनी है। कल मैंने यहाँ पर थोड़ा सा खदशे का इजहार किया था कि ऊपर से विक है तो चांसेस थोड़े हो सकते हैं कि मार्केट थोड़ा नीचे जाए, और मैंने लोगों, आप दोस्तों को ये भी कहा था कि अभी आप एंट्री ना लें। लेकिन जब रिवर्सल में पीछे वाली कैंडल जो है उसको नेक्स्ट कैंडल जो है वो अगर खा जाए, उससे ऊपर चली जाए, तो फिर हम कह सकते हैं कि रिकवरी जो है वो हो चुकी है। तो अब जिन लोगों ने बाइंग करनी है वो कर सकते हैं, इंशाल्लाह मार्केट जो है वो अब ऊपर जाएगी और अगर इसने रिवर्स लिया तो यहाँ से लेगी। इस चीज़ को जहन के अंदर रखिएगा। ये हम एक लाइन लगाते हैं जिस तरह बड़े दोस्त लगाते हैं, तो उन्होंने कहा था जी आप भी लगाया करें, चलिए हम भी लगा देते हैं। ये एक मेरे ख्याल में जो है वो रिवर्सल का अगर कोई चांस बनता है तो एक ये पॉइंट है, इसको जहन में रखिएगा। बाकी ये सपोर्ट रेजिस्टेंस जो है वो लोग अपनी अपनी मर्जी से भी लगाते हैं, तो ये कुछ ज़रूरी नहीं है, इसका कोई थंब रूल नहीं है कि आपने कहाँ पे लगानी है, तो ये एक आइडिया होता है। और यहाँ से रिवर्सल हो सकती है। और ये तीन सपोर्ट्स जो हैं ये मार ये मार्केट को, और तीसरी ये वाली कि पहली इसको रेजिस्टेंस जहाँ पे आ सकती है मार्केट को वो आ, वो ये वाला इंडेक्स है चालीस हज़ार इकतालीस हज़ार आप इसको कह सकते हैं। उसके बाद इकतालीस हज़ार पाँच सौ और फिर इकतालीस हज़ार नौ सौ। ये तीन रेजिस्टेंस का सामना जो है वो मार्केट को करना पड़ सकता है। और जो सबसे पहली होगी वो ये चालीस हज़ार वाली होगी, फोर्टी थाउजेंड फाइव हंड्रेड की, कि अगर मार्केट इसको अबव कर चली जाती है तो फिर हम कह सकते हैं कि ये मार्केट मज़ीद ऊपर जाएगी। और उसके बाद दूसरी जो है वो फिर इकतालीस हज़ार पाँच सौ और फिर तीसरी इकतालीस हज़ार नौ सौ की रेजिस्टेंस है। अगर ये भी मार्केट तोड़ गई तो फिर भाई मार्केट जो है वो पचास हज़ार से ऊपर ही जाएगी, फिर मार्केट नीचे नहीं आती। तो आ, अपना पसंदीदा जो है हमारा इंडिकेटर वो भी लगा के देखते हैं कि वो क्या कहता है। तो कमेंट्स वगैरह किया करें यार, एक दोस्त ने किया था ओजीडीसीएल के हवाले से परसों, तो उसको मैंने रिप्लाई कर दिया था। आज उसकी तो यशी हो गई <laughs> उसको तो आज अच्छा खासा प्रॉफिट हुआ होगा अगर उसने बाइंग की होगी तो। तो ये देखिए जी, बॉलिंजर बैंड लगाते हैं जी, दैट्स गुड। ये देखिए कल हमने ये बात की थी, कल जब हम बात कर रहे थे तो हमने ये जिक्र किया था कि यार ये जो ट्वेंटी डीएमए की लाइन है इसके ऊपर अगर कैंडल बन जाती है तो that's a very very good sign कि यहाँ से मार्केट जो है वो ऊपर जाएगी। देखिए जिस तरह यहाँ पर ये ट्वेंटी डीएमए लाइन के ऊपर क्रॉस नहीं कर सकी, मार्केट जो है वो स्टेबल नहीं रही, पिछले पीछे आप देख सकते हैं। तो लेट्स सी, लेकिन ये कैंडल बहुत अच्छी बनी है तो मुझे उम्मीद है कि ये अब ये ऊपर जाएगी मार्केट यहाँ से। इसके अलावा जो हमारी आरएसआई है, आपको तो पता है मैं स्टॉकेस्टिक आरएसआई इस्तेमाल करता हूँ, तो उसने भी आज यहाँ पर ये सिग्नल दे दिया है कि ये मार्केट का ट्रेंड जो है वो चेंज हो गया। लेकिन ये देखें कितनी तेज़ी से ट्रेंड चेंज हुआ दो दिन के अंदर अंदर, तो बहुत अच्छा ट्रेंड चेंज हुआ है और काफ़ी जो है वो मोमेंटम के साथ है, तो इसलिए मार्केट का रिवर्सल हो चुका है। आप लोग बाइंग की तैयारी करें। और लेकिन ये मैं ये ज़रूर कहूँगा कि जिन लोगों के पास, जैसा कि मैंने इस दिन कहा था कि जिस दिन ये सेलिंग प्रेशर था और लोग बड़ी बड़ी बातें हो रही थी फेसबुक के ऊपर भी, उस दिन भी मैंने जिक्र किया था कि आप लोग होल्ड करें प्लीज़, अभी पैनिक सेलिंग ना करें। और अभी जिनके पास है उनसे मैं कहूँगा कि होल्ड करें, अभी सेल ना करें, अभी भी सेल ना करें, अभी सेलिंग का वक्त नहीं आया, अभी होल्ड कीजिएगा, अच्छे रेट्स आपको मिलेंगे सेल करने के लिए, तो इंशाल्लाह वो भी डिस्कस करेंगे। तो अभी फ़िलहाल आपने होल्ड करना है और इंशाल्लाह जो है वो आपको अच्छे गेन्स मिल जाएंगे। ठीक है जी, आज के लिए सिर्फ इतना ही। अल्लाह हाफिज़।